नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कच्चे पपीते को खाने से होने वाले फ़ायदों से रिलेटेड। एक पका हुआ पपीता हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी है। इसके रोज़ाना सेवन से शरीर की कई गंभीर बीमारियों को दूर किया जा सकता है। लेकिन क्या आपको पता है कि पके हुए पपीते की तरह ही कच्चा पपीता भी शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होता है। कच्चे पपीते की सब्जी तो आपने खाई ही होगी, लेकिन अगर आप इसे हमेशा खाने की आदत डाल लें तो पेट से संबंधित सारी बीमारियां दूर हो जाएंगी। यह magnesium, potassium, vitamin A, vitamin C, vitamin E और बी का बहुत बड़ा स्रोत है। इसके सेवन से आप स्वस्थ रह सकते हैं। तो आइए इसके फ़ायदों को हम सभी जानते हैं। सबसे पहले तो मासिक धर्म के दौरान दर्द को कम करती है ये। जी हाँ, अनुसंधान में पाया गया है कि यदि महिलाएं कच्चे पपीते को खाती हैं तो महिलाओं के शरीर में ऑक्सीटोसिन और प्रोस्टाग्लैंडिन के स्तर को बढ़ाया जा सकता है। कच्चा पपीता महिलाओं के गर्भाशय में संकुचन लाती है और मासिक धर्म के दर्द को कम कर सकती है। इसके अलावा ये मधुमेह में बेहद सहायक साबित होती है। अगर आप मधुमेह की बीमारी से पीड़ित हैं तो कच्चा पपीता खाइए। जी हाँ, डायबिटीज के लिए ये बेहतर औषधि के रूप में कार्य करती है। पपीते का जूस पीने से रक्त शर्करा के स्तर को कम किया जा सकता है। यह शरीर में इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाता है। इसके साथ साथ अगर आपको कब्ज की समस्या है तो ये उससे आपको छुटकारा दिलाएगा। जी हाँ, कच्चे पपीते में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जो कब्ज की समस्या से छुटकारा दिलाता है। इसमें ऐसे एंजाइम पाए जाते हैं जो पेट में गैस बनने से रोकते हैं और पाचन में सुधार करते हैं। यह शरीर में विषाक्त पदार्थों से छुटकारा दिलाने में भी मदद करता है। इसके अलावा यह विटामिन की कमी को दूर करता है। बहुत ही कम लोगों को मालूम है कि कच्चे पपीते के सेवन से विटामिन की कमी को दूर किया जा सकता है। इसके साथ साथ ये इम्यून सिस्टम को भी बेहद मजबूत करता है। कच्चे पपीते और उसके बीज में बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं, जैसे ए, सी, ई, ये सारे सम्मिलित होते हैं उसमें, जो कि शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत बना सकते हैं। कच्चा पपीता सर्दी और जुकाम के साथ इन्फेक्शन से भी लड़ता है। इसके साथ साथ जो माएँ बच्चे को दूध पिलाती हैं उनके लिए भी ये बेहद लाभकारी होता है। भारत में महिलाएं सालों से कच्चे पपीते का इस्तेमाल दूध बढ़ाने के लिए करती आ रही हैं। जो माँ स्तनपान करवा रही हैं उनके लिए कच्चा पपीता बहुत अच्छा माना जाता है। इससे दूध बढ़ाने में मदद मिलती है। यह बैक्टीरिया बढ़ने से भी रोकता है। महिलाओं में अक्सर मूत्र संक्रमण हो जाता है, जिसको दूर करने के लिए कच्चा पपीता खाना चाहिए। इसके साथ साथ अगर आपको अपने वज़न को कंट्रोल करना है, यानी कि कम करना है, जो लोग अपने वज़न बढ़ने से परेशान हैं उन्हें कच्चा पपीता खाना चाहिए। पके हुए पपीते के मुकाबले इसमें ज़्यादा सक्रिय एंजाइम होते हैं जो फैट को कम करने में सहायता करते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।